फॉर्म भरने में बहुत लोगों को प्रॉब्लम हो रही तो सोचा कि चलो एक वीडियो बना देते हैं। तो पहले हम लोग को ज्ञान ज्योति का वर्जन 2.0 के लिंक पे जाना है। तो गूगल क्रोम खोलिए, ज्ञान ज्योति वर्जन 0.2। जो पहला लिंक खुल रहा है हमारे पास यहाँ पे, जो ज्ञान ज्योति वर्जन 0.2 लिखा हुआ है, इसको ओपन करेंगे। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो फिर हमें ऑप्शन मिलेगा स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन का। यहाँ पे अपना कोर्स जो कि हमारा बीटेक है वो एंटर करके अपना ईमेल आईडी और डेट ऑफ बर्थ ओपन करके हम लोग यहाँ पे साइन अप कर लेंगे। जैसे हमारा साइन अप हो जाएगा तो हमारे पास ये इंटरफेस खुल के आएगा रजिस्ट्रेशन का। तो यहाँ पे तीन स्टेप है, स्टेप वन, स्टेप टू और स्टेप थ्री। तो हम लोग पहले ऊपर में जितने भी डॉक्यूमेंट्स हम लोग को अपलोड करना है वो कोई भी 500 के बी से ऊपर का नहीं होना चाहिए। यहाँ साफ साफ मेंशन किया हुआ है ऊपर में रजिस्ट्रेशन का, मतलब जो भी हम थंब इंप्रेशन, अपना फ़ोटोग्राफ और जो भी अपलोड करेंगे वो 500 के बी के ऊपर का साइज़ नहीं होना चाहिए। तो यहाँ जैसा कि आप देख सकते हैं, students name, date of birth, gender, caste category, सब कुछ अपने हिसाब से। कास्ट कैटेगरी अगर आप ओ बी सी बिलोंग करते हैं, B C one, B C two या फिर जनरल जो भी आपका है वो भरेंगे। फादर्स नेम, मदर्स नेम, अपना मोबाइल नंबर, अपना परमानेंट एड्रेस, पिन कोड के साथ, और उसके बाद यहाँ पे करेंगे सेव एंड प्रोसीड। जैसे ही प्रोसीड करेंगे हमारे पास स्टेप टू खुल जाएगा। स्टेप टू में हमें institute नेम में B I T Sindri Dhanbad select कर लेना है। अपना ब्रांच जो भी आपको ब्रांच अलॉट हुआ है। काउंसलिंग टाइप में हमें चूज़ करना है जे सी ई सी बी का रांची काउंसलिंग, और एडमिशन टाइप में रेगुलर। जैसे सेलेक्ट करेंगे हमारा कुछ और डायलॉग बॉक्स खुल जाएंगे। फिर आपको यहाँ पे अपना CML भरना है और कैटेगरी रैंक उसके नीचे, अगर आपका कैटेगरी रैंक मिला हुआ है, अगर आप एस टी एस सी या फिर जो भी ओ बी सी से बिलोंग करते हो। और बगल में जनरल मेरिट रैंक जो है उसमें आपको अपना जेईई मेंस का रैंक भरना है। फिर अदर मेरिट लिस्ट में जो अगर आप सर्विसमैन कोटा से बिलोंग करते हैं या फिर कोई स्पेशल कोटा बिलोंग कर रहे हो तो वो अगर आपको अलॉट हुआ है रैंक तो वो भरना है। उसके बाद आपको नेचर ऑफ सीट में अदर्स और admission date, admission date के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है उस पीडीएफ का, जिसमें आपका admission date मिल जाएगा अगर आपको नहीं पता हो अपना admission date तो। माइग्रेशन सर्टिफिकेट का नंबर और माइग्रेशन सर्टिफिकेट का इशू डेट। माइग्रेशन सर्टिफिकेट का नंबर आपका माइग्रेशन सर्टिफिकेट में टॉप लेफ्ट कॉर्नर में होता है, जो M C slash two thousand nineteen या टू थाउजेंड ट्वेंटी करके कुछ लिखा होगा, आप देख लीजिएगा। फिर से सब कुछ भरने के बाद सेव एंड प्रोसीड करेंगे तो हमारे पास ये थर्ड स्टेप खुल जाएगा। थर्ड स्टेप में हमें ट्रांजेक्शन आईडी में अपना कॉलेज का रोल नंबर भरना है जो institute से अलॉट हुआ है। चलान डेट में हम कोई भी डेट भर सकते हैं, बट बेटर होगा कि हम जिस दिन अपना फॉर्म भर रहे हैं उस दिन का डेट भरें। और रजिस्ट्रेशन फ़ी में आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, 550 with late fine and 350 without late fine. तो हमें 350 वाला चूज़ करना है। और I F S code में हमें जो नोटिस आया था कॉलेज की तरफ से उसमें लिखा हुआ था S B I N Double zero double one eight one two ये भरना है और अपना लेफ़्ट हैंड थंब इम्प्रेशन जो कि पाँच सौ के बी का कम से कम होना चाहिए और अपना सिग्नेचर। यहाँ पे सबमिट करने के बाद जो पेज आपको खुल के आएगा उसको सेव कर लीजिए या तो प्रिंट आउट कर लीजिए, क्योंकि जो गूगल फॉर्म कॉलेज की तरफ़ से फिल करना है उसमें उस पेज को अटैच करना है। ये जो नोटिस कॉलेज की तरफ़ से आया था उसमें आपको गूगल फॉर्म का लिंक मिल जाएगा। बीटेक प्रथम सेमेस्टर पर हमें क्लिक करना है। उस लिंक पे क्लिक करने के बाद हमारा गूगल फॉर्म खुल जाएगा। जैसा कि हम गूगल फॉर्म भरते हैं हमेशा से, अपना email address, name, college roll number, date of birth, father's name, mother's name, gender, permanent address, mobile number, present address, caste category जो भी आपका कैटेगरी कास्ट है, ब्रांच अलॉटेड जो भी आपको ब्रांच मिला हुआ है। मेरा भाई इलेक्ट्रिकल है। फिर काउंसलिंग टाइप में आपको भरना है जे सी ई सी बी। नहीं रुक जाओ, फॉर्म में लिखा हुआ था J C E C B board, sorry J C E C board Ranchi, तो हम लोग भी बेटर वही भरते हैं, सुंदर दिखेगा। J C E C board Ranchi. अब यार बड़ा हो जा। उसके बाद यहाँ बच गया एडमिशन टाइप में भरेंगे regular. Nature of the seat में अदर, अगर आपको टी डब्ल्यू एफ से सीट अलॉट हुआ है तो टी डब्ल्यू एफ भरिए, सर्विस मैन कोटा से अलॉट हुआ है तो वो भरिए, जो कि आपने ज्ञान ज्योति का लिंक में भरा है। उसके बाद admission date, qualifying examination, passing year जो कि आपका ट्वेल्थ का पासिंग ईयर होगा, percentage of marks in physics, chemistry and maths, अपने जो भी आपका परसेंटेज आया आप भर दीजिए। भाई मेरा कुछ खास नहीं है, देख के क्या करोगे, मैं इस पार्ट को स्किप कर देता हूँ। फिर यहाँ पे seat allotted category through J C E C B, जो जिस कैटेगरी से आपको सीट अलॉट हुआ है। उसके बाद फिर यहाँ पे अपलोड कर लीजिएगा अपना लेफ्ट थंब इम्प्रेशन और सिग्नेचर। और लास्ट में जो लास्ट कॉलम है वहाँ पे जो आपने ज्ञान ज्योति का फॉर्म जो लास्ट में सेव किया था, जिसका प्रिंट आउट हमने लेने के लिए कहा था, उसको यहाँ पे अपलोड कर देना है। As a P D F he upload कर दीजिएगा और लास्ट में फाइनली सबमिट कर दीजिएगा। Thank you.